कि अच्छी का खाल्चा वाय गुर्जी के पते वाय साथ मानवता चैनल के फेस्बूक लाइब पर आज के सभी महानों अब हमारे बीच में अरशाहिद्र वाद्शु साथ हमारे साथ जूढ चुके हैं बहुत-बाड़ स्थाम सर्दार मनमुहन सिंघ सेरानी साथ गुरुगवीं सीनि के स्टडी सर्कल के पाूंडर मेंबर रायपुर्ट तीजिए तर्फे पर दोनाश सबीरवाटिया साथ अमेरिका से स्टेस्स न हैं वो भी हमारे अधरणी हैं उनका में बहुत बहुत स्वागत वायगुर्जी का का पर आज के खास परीचर्चा पर आज हम मा डॉक्टर एंदर जीट वाशू प्रोफेसर साथ को को हम समर्पित करेंगे क्योंकि उनकी जो किताब है गुर्मत संपुर्ण जीवन दा मारे इस किताब को लेकर दस राइटरों को सब्बानित किया जाएगा आगामी समय में उनको और इस किताब के लिए हम सब लोग वाय साथ महनुता चनल पर उन्हें बदाई देने के लिए आ जीते जी बहुत सारे मान समान मिल जाते हैं वैसा ही हमारे सुग्देश सिंग लान साथ थे जिनको हमारे बीच में वो चले गए उन्होंने भी बहुत सारे किताबे लिखी उनका भी मान समान रास्टी इंतर रास्टी में होता रहा आज हमारे बीच में इंद्रिजित साइब को बाद में लेंगे पहले हम राइपू छत्यजगर से मनमोहन सिंग सेलानी साब को हमा मंद्रित करते हैं उनके सहपाटी मित्र हैं और काफी लंबे समय से उनके हमसफर साथी रहे हैं लुदियाना से ही तो मैं चाहूंगा गुरु छत्यजगर की धर्दी से उन्हें इ वासूजी को आज के सम्मान के लिए जो पंजाब सरकार द्वारा दिया जा रहा है बहुत बहुत मुबारक बधाई कंग्रेचुलेशन्स क्योंकि मैं उनीसोबहत्तर में जब काला इलु दियाना में पढ़ता था उस समय से मेरी पहचान सरदार इंदर जी सिंग वासूजी से है कि बच्पन से ही इनको पड़ाई लिखाई कवता का शौक था ये मेरे ही नहीं मितर मेरे पिता जी के भी मितर थे पहले उन से दोस्ती थी पंजाबी सुबह मुर्चा के दोरान इनको कभी कभी कलगी दर गुर्दवारा में टाइम मिला करता था कि उसी एरिये में ये उस समय ये गाहे बगाहे कवताएं बोलकर संगत के जैकारे लगवाते थे और उस समय इनका शौक बढ़ता गया और उसके बाद ये एक सरकारी नौकरी बी एस एनल जिसको आजकर कहा जाता है वो टेलीफून डिपार्टमेंट में बड़े अधिकारी के रूप में नौकरी करूं फरवार को पालूं लेकर अंदर का शौक जो जिन्दा रहता है इन्हों ने जो स्कूली एजूकेशन के बाद ही गौवर्मेंट आफ इंडिया की नौकरी जोएन की लेकर अंदर का जो शौक था उसको पूरा करने के लिए गौवर्मेंट कालज लुद्याना में में क के जूनियर के रूप में पढ़ता था लेकर ये सैतिक रूचियों के कारण हमारी आपस में दोस्ति कालज में अंदर उसी समय ये मेडल गोर्डन मेल लाने में स्पेशलिस्ट थे हमेशा कुछ ना कुछ ये कालज के जोली में लाकर डालते थे और लिखने का शौक इनको ज किताबें लिखी हैं और उस समय इतनी किताबें फोज करके ने लिखी गई कैई बार इनने गुरू गरंट साहब के ओपर पीएजडी लिखी ये जो गुर्मत में संपूरन मनुक्ता का विकास जो है उसका अधार है ये जो किताब लिखी ये इनकी एक मास्टर पीस है जिसक उपर हम इनको बहुत बदाई देते हैं वाई गुरू करें ये ऐसी रचनाएं हमें देते रहें विदवान जितना भी बज़र्ग हो जाए और कीमती होता जाता है क्योंकि उसके पास बहुत बड़ा खजाना जो उसके दिमाग में भरा होता है उसको डिलिवर करने की शमता उसके अंदर बढ़ती जा रही है और आज देश देश के अंदर खुश्शी का महौल है कि वासू साब को जो ये दाखला पंजाब गौर्वर्ट की तरफ से इनाम देने का जो ऐलान किया गया है और हम चाहेंगे कि ये अपनी रचनाएं जो कवताएं हैं और जो होज है इस इसका सिलसला जारी रखें ये ही मेरी चुब कामनाएं हैं और आज के प्रोग्राम में सराज Diosmere सिंङ जी जो अमेरिका से शامल हुएं मेग राजी जो अमेरिका से शامल हुए हम उनका वे बननंदर करते हैं अभी फलोरीड़ा का में ये सीन देख हरा था जो टीवी के ऊपर कि वहाँ पर जो भारी तवाई होई उसके निजारे जो भले हो नेगटिव निजारे हैं और देखने को मिल रहे थे कि वहाँ ऐसा पिछले सौ साल में तवाई नहीं होई जो अभी होई हम उसके लिए भी अर्दास करते हैं कि वहाई गुरू जहां जहां खालसाजी साहब ताहां ताहां रच्छा रहत और आप अपने सिर्फ सिक्खों की नहीं पूरी मानुटा की है प्रभू इनके रक्षा करके उनके शीश पर असीस बें वर्दान दें ताके मानुटा की सेवा कर सकें अब मैं आगे पुरे जी को बोलूँगा कि फिर अपनी बात को आगे जारी रखते हैं जैस जैसे आगे बढ़ेंगे बहुत शुक्रिया चत्रजगड के धरते से बहुत ही शुपकावना संदेश के संदर में अपनी बाते रखी है मैं आमारे साथ बने रहें मैं फिर से अमेरिका के धरती को जाना लंबे संधस के बाद ही जो फल मिलता है तो उसका आनंद अपने को भी तो मिलता है बलकी पूरे समाज को मिलता है पूरी मानवता को मिलता है तो मैं चाहूंगा कि हमारे अमेरिका में और हमारे चत्यजगर की भी धर्ते में बहुत सारे बहुत हैं जो मानवता के लिए काम करते हैं वैसे तो सिक्षों को गुरू के विचारों पर चलने कर रही एक मानवता की रूप में जानी जाती है जहां जहां भी उनके अंदर में ऐसे मानवी सिवा भरी होती है उनको ही याद किया जाता है इससे पहले हम क्रिपाल सिंग साब को भी सुनते रहते थे उनके अंदर में कुट-कुट के ऐसी मानवता भरी भरी पड़ी थी और जिने हम अपने पिता के सुरूप में देख ते वो हमारे बीच में ने उनकी कमी हमें खलती है लेकिन उनका इसने हमें लगातार मिलता रहेगा और मिल भी रहा है मैं जिस्पिर भाडिया साब से अग्रह करता हूँ कि इंडरेजित बासु साब की सुप्लम्दी के लिए अपने अलफाज के साथ में आज की इस महतपूर परी चर्चा पर अपनी बात रखेंगे वाह अग्रुजी का का वाह गुर्चि के फते हैं पर फ्ते हैं एकप पर सबसे पहले सलानी साबको बहुत धन्य द्धन्यबाद जो नोने हमें ये तुफान जो आया था भी अभी रात को गुजरा है तो सुबह हम बाहर देख रहे थे काफी पेड़ पोदे टूटे पड़े हैं उनके पत्ते बगरा सारी लेकिन ज्यादा नुक्सान नहीं हुआ तो इस मामले से ठीक रहे हैं तो दूसरी बात ये है के आप सर्दानी साहब भी वासु साहब भी और मैं भी गौर्मन कॉलिज लुद्याना से ही पढ़ा हूँ वड़ी कुछी के बात है 56, 1956 to 58 दो साल मैं इंटर साइंस कीती है गौर्मन कॉलिज तो तो उससे बात फिर मैं चंदीगाड चला गया ऐसी आई बेंट टू चंदीगाड फराज देरी तो सलानी साहब भी पढ़े हैं तो कौन से साल आप रहे थे जिए बहां तो उनीसो बात 68 से बातर तक 68 से 72 तक मैं उनीसो उनीसो ओठाट तो सतर तक है में कीती है मैं बहुत काभी पहले फिर निकल गया चलो खर तो एनिहाओ साथे सीनियर हो तो सी साथे साथे हो और जी सीनियर साहर लुद्यानवी स्तीष चंदर तावन सारे हो से कालेज दी पैदावार ने इस कालेज ने बड़े इंटरनेश्टल बंदे पैदा की ते ने तुसी होते अमेरिका दे बीच चंदे काट रहे हो सानु पर साथे बहुत बड़ा मान है बहुत कुशी है जी बहुत कुशी है तेने इसी को खौले थे पड़े है तेसे काल आए ड़ाक साथ दे बारे उने बारे किल्ला कुश कही है कई साल कुश साल हो है ने सानु इस मानवता वाईस भाईसाल मानवता देना जो उसी बुद्वा राधा प्रोग्राम कर दे है तो जारा ही सुखी जी मेंदारा ते ज्यादातर सानी जो बासुसाब दी कंट्रिबूशन है उस प्रोगाम दे अंदर बहुत ही आजीम है पुटक्ट साब हमेशा ही सानू बहुरे ही विद्या परे विद्वत परे सानू ओना मामिय ते ओना संच चामाज़ यूपर विशा शंच को लो ना दे क्योंकि सानु बड़ी नॉलिज मिलती है और जो कवतावा ने बड़िया ही उस्षा पूर्वक बड़िया ही बड़िया ही गयरिया ख्यालादिया है माफ करना को तबीयत ठीक नहीं है खर तो इस वस्षानु इसकाल बड़ी ही खुशी है माने एड़िया जो इस किताब दे बारे जो कुसकार मिले आए इनाम मिले आए ए ते बड़ी एक मंगली चीज होना वास्ते महका होना वास्ते बड़ी मंगली चीज है जो होना दी कि आपनी किताबहां राइटिंग ने थू, आपनी काउम दे थू, kommtाम दे हो जिसने हो. उत्रात कोई मकावडा है दो. ऐसमय कामते हैं थ signature हूं, ने तक हूं ने भूद से जिना वनाने सहते हूं किती है, सहती सेवा की थी अपनी कताबा नहीं, उदा कोई मुर नहीं, बड़ी ही बेश्मीत नहीं चीज है, इस वर से मैंता है दिल तो रख्षाब नों तनवाद देना, उनना दी कंट्रिबूशन दा, और मुवार्ख बार देना कि जो उनने गिफ्ट मिलिया है, जो प्रस्कार मिलि इनना शब्दार सुकार गोर जी, हुआएका अलसा वाइफदे, बहुत तानवाज जी, बाडिया साब बने रहे है हमारे साथ, अल्लुदियाना सही, डॉक्टर वासू साब के ही, मतलब है, सहबाटी या मित्र रहे है, वो भी प्रोफेशर है, जिस पाल सिंग जी जुड़ चुके हैं, लुदियाना सही, मैं उनसे भी बहुत स्वागत करता हूँ, और आज के इस मैंपुर विशे पर अपनी बात रहने के लिए आमंद्रित करता हूँ, अपनी आवाज और वीडियो खोलें, जैस्पार सिंग दी, वाहिगुर जी का खाल्चा वाहिगुर जी, जैस साइज विच इना दे तरीफ कीती है, गुर्णा दे सिलाना कीती है, मैं आफी लिटरिटर दा स्टूडेंट ना, पर जेड़ी चीज मैं सिद्धी गल करांगा, मैं वो ती इना दी, बाइगरौन बाज सब नो पता है, कि जी इना ने साइज दी गल कीती है, इना दी डेप् साल विच तिन जिड़े पोईट सानो दुनिया ते छाए, सैले, इस, कॉलरिच, मैं एक दिन सोच रहा है, आसी बाज सुच जी ना गल कर रहा है, मैं कहें पासु जी, आसी कहने या, हां सची खोड याद आ गया, विलियम वर्ड्स वर्थ, एक दिन, आसी स्टेडी सरकल हर स साल, पांच जनुरी, सारी, पांच दसंबर, पाईवीज सी जजनम दिन मना दे हैं, हर साल, ते, इस वरी सेवा मेरी लगी सी के तुसी कॉडिनेट करना है, तब मैं वासु जी ना क्या, वासु जी आसी बच्चेया नो कुछ कवता महां बलान दे हर साल स्टूडेंस नो कहन हैं, तुसी मननोगे, एक दिन भी चीना ने मैंने चुण के दे दी ते, असी सारे बच्चेया ने इना दिया स्लेक किती होई हैं, का उतावां पड़ी हैं, एपक मैं सिर भी ना दा हुदास ने, कुद्रत नल प्यार, ते ना ली ना दे, जदो मैंननो किया, यह बासु जी मैं खुद भी बोड़ना चाहांगा होते, मैं के जिस अडली इस तो कुछी दी कहला है, तो इना ने अपड़ा आर्टिकल पेजिया, मेरे खाल बासु जी उस चाह सोकत पोइंच नहीं सके सी ना, तो एक यारां पह रहे हैं थी, मैं कवता बोली सी, एक वरी स्टडी सरकल ज हाँ हमन जाद है, जाद है, सारा जीवन, एक पक देखो इना दा जिना ने सैथ वड़ा है, विलियम वर्ष बड़ा, उन दूजे पको आजो, जेड़ा इना दा आपा अनलसिस करिये, इना दे विच एक जड़ा इंग्लिश दा वर्लत है, के कुछ पोईट हुंदें स्पॉ जजबात उड़ा है, एक विचार उड़ा है, मैं सहूंगा बासु जी दे विच एक नवेकला गुण है, कि जो गुण सी असी शेले विच देखदा सी, के वो वक्त दे उपर कवता लिगदा सी, जो समे दी वंगार है, समाज दी वंगार है, देश दी वंगार है, जो दो ल तीसरा पक, एक ते स्पॉंटेनी से हो गया, एक नेचर आफ लवर हो गया, एक असी कहन देया, एक एपोईट दे विच खोजी जड़ी बिलती जादा है, जैसी कह देखने बोधिकता जादा है, उन जिते तक बोधिकता दी गल है, सिख, मैं समझा जो तो सिखी दी गल कर देय सिखी कीरतन लंगर तो जड़ी सब तूतम चीज़ है, मैं समझा, ओ सिखा दी बोधिक परंपरा है, गुरुनानक देव जी तो लेके, गुरुवंगर देव जी ने, पाई गुर्दाज जी ने, गुरु रामदाज जी ने, अखीर ते जदो गुरु अरजन देव जी ने सं पादना कीती, मैं समने ए पीरिट जी अजे तक वी जो साड़ी बोधिक परंपरा है, वो बोध अमीर है, सुगल फिर आ लिये वासु जी दे, वासु जी दे, मैं देखिया, पिछले इननु याद आज तो पांद मीने पहला, पटे आले विच एक लेक, जड़ा उत्तम लेक सारे लेक इनवाइट कीते सी, उत्थे इना दा पसारे पंजाब दे विचों इना दा लेक नंबर एक ते आया, इना दा थीम सी, गुर्बानी दी रोशनी विच सिखी दा पोएक, तुसी दिखो उत्थे, उदर ती दासन वे उत्थे सेवा मिली स्टेज ते बैठन दी, तो इना दा त्दाया ना स्वागत होया, इना एना सिखी थी भोदगता दी गल कीती, इना जब लग फासारे ने अरादी गल कीती, गुर्मन दी गल कीती, अज दे संदर विच दे सिखी दे फूचर वी तो मैं संदा वासु जी आपने आप विच एक कमाल दा सुमेल हन जिना दी कवतावां विच एक स्पॉन्टेनियसली एक कुदरत नाल प्यार, पंथ दा प्यार, पंथ दे इतियास दा विचार, साधी सिखी दी लख्ड़ता दे इना दे आर्टिकल, खाल से दी न्यारापन दे आर्टिकल, सो मैं देखिया है कि इना दा जड़ा एक गुण है, ते मैं इना नुब दस्या नी पावे ना दे बेटे कार्कीटर्ग, पर रभ ने ना ते मेर कीती, इना दी एक गुणा जड़ी बहुता है, कवतार नाल प्यार, यह लगदा है, यह डिये ना दी बेटी, जो मेरे खाल, मैं ना पूल गया, पिछे इना दी मैं कहता हूं, उन्हान नो इस सनमान किता गया सी, वासु जी ना पूल गया तो अड़ी बेटी था, अमेंदर पी रूबी, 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 सो सानू एक खुशी दी कहला है, कि जड़ा इना दा विरसा है, जो इन जा रही है, तो मैं समझा, चाहे सरकार होए, चाहे कोई यूनिवरस्टी होए, चाहे कोई संसा होए, चाहे कोई देश होए, चाहे वदेश होए, शाय तो अनू सब नू पता हूना है कि वासु जी ने स्पेशल इन्वाइड करके चाहे इंग्लेंड है, चाहे अमरीका है, इन्हों किन्हे किन्हे दिल बलाके इन्हा राई इन्हा को लेक्चर ते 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 इन्हा को लेक जो किसे नल को डिरेक्ट मकाबला नि कार सकते, जो आसी कहने दे उन्मी सदी, पाई वीर सिंज नो है, पर सच जानो, एकी सद्वी वी इना दी सुमामानो, वासु जी इना दी रचनामानो, इना दी सोच नो, आसी कदी पूर लिए सकते, मेरी ते वाई गुरु जी अगे अदास है, जेवे एवर स्टाइल परसनेल्टी जो में दस्याना, चाहे बो दिखता है, चाहे कवता है, चाहे कोई लेख है, वाई इना दी कवता दे, इने वचारा दी, इना दी रोशनी, सिख पंथ भी चड़ दी कला चरे, ते मेरा जो तो मन के वरे अदास होंदा है, मैं उचड़ दी कला चले आदें, वाई गुर्जी का खाता है, वाई गुर्जी की, बहुत शुक्रिया जस्पाल सिंग, ये अलुदियाना से, अलुदियाना की दर्ती को भी हम नमत करते रहते हैं, पंजाब की, उस इम्रेस्टिटी की जो बहुत बहुत महान सक्सियत, उस जो एक गॉड़ गिफ्ट के रुपे हैं, और उनकी पेड़ना, उनकी आवाज, उनकी बुलंद, साइरी, सुनने में ऐसा लगता कि हम सुनते रहें, तो मैं चाहूंगा कि जिदने भी महानु होने, आपके बारे में जो तारिफे की है, वो कोई अतिसोक्ति नहीं है, तो मै आप से, और कोई ऐसी कवीता, जो पूरी पेड़ना के रूप में आपके लिए जो सबसे पसंदीदा हो, उसको भी हमारे दर्सकों तक आज की इस मंच पर पहुंचा है, वैसे तो बहुत सारे खजाने हैं, एक एपिसोड में आपके कारिकाम पूरी नहीं हो सकती, बहरहाल म आप सबनों गुर्फते प्रवान होए, वाईगुर्जी का खाल्सा, वाईगुर्जी की पते, जगदीश जी, करी साफ, करे साफ दी, मैं गुर्तनवादियां जना के सबा जोड़ी है, थेना ना जी जगदी, मैंनों शबास देन लई, ए प्रुगाम जड़ा कीता गया, मै सलविज गले है कि मेरा जो कैरियर सेल्फ मेड है, मैं दस मीता ही सकूज पड़े हैं, उस तो बाद मैं चार मैक मैच कलर की कीती है, अलेक्सिटरी बोर्ड, टेरीफून डबार्डमेंट, रिजर्ब बेंक ओफ इंडिया, और एवी करते युनिवस्टी, आठ साल मैक कलर करे ते मैं बीए करके ते मेच फिर दाखल हो गया, दो साल लगी, और अठ्वंजाज मेटर कीती, और अठाट विज मैं दाखल होया, अमेच, तो सतर्च मैं मेच कीती, मेच करके मैं लेक्षरर बान गया, फिर एमफिल कीती, गुर्मख दे उते, डेजल्टेशन लिखेया, फि तो कि मेनु डाक्टर से दिया करन गे, मैं नाल नाल पढ़ाई जंदा सी, कालेच, नाल आप पढ़ी जंदा सी, मैं पीएडी करन लगाए, और मनुख दा संकलब सूफी कबता विच, ते गुर्मत विच, दुना दी कंपेटिब सड़ी कीती, पीएडी कर गया, फिर पिर प प्रिंसी पर डैर होया, तो पंदरा साल मैं फारण जान दा रहे, लेक्शिय देन लगी, दोजार तिन तो लह के, मैं अठारा तक, इंग्लेंट दस वर ही गया, चार वर अमरीका गया, और एक वर एक नेड़ा गया, मलेशिया गया, और जाके मैं गुरु ग्रंट साब दी ब्याख्या करता रहा, तुसी मैंनों एक शबद देओ, मैं एक एक एंटा होदी ब्याख्या कर देना, कोई शबद होए, फारण जड़ें जान देरों और उनकर नहीं पहन दीए, ए मेरा केरियर एक पबलिक स्पीकिंग दा, नाल एजूकेशन पी एडी तक दा, फिर मैं सम जड़ें, निवें विजड़ों तेन सो साला सिर्जना देव समनाया गया, और इमें सारे वार्ड जो फस्ट नाम, ब्रेक्टेड फस्ट प्राइस, मैं जेते हैं एक लाखर पैदा, इस तरह मैं आपने लई एक फील कर दा, कि मैं कम्पीटिशन राइटर हैं, जिते कम्पी जिव गेस सन, इना दे रहा ही मैंनो इनाम मिलिया, इस वारी जिड़ा के गुर्बानी प्वेखदा चानन विशा सी, और इनानो पता है, मैं उस हाल विचे किया, कि इस हाल विच मैं सोला वारी इनाम जे चुका हूं, सोला वारी उन्निस सो त्रियान में तो लह के, अज तक मैं हर साल उते नाम जे दह रहां, उना लेक नहीं मेरे लेक स्वार दे ते, और उना लेक जो कुछ ले और इस किताब वे चान जड़ी किताब नो रही नाम देता गया, इस तरह मेरा कारियर जड़ा है, उस सुसरी दी čालूंदी है ना, सुसरी दी चाल्ज रिसर्च कर दाम छे मिने एक लेख नू मैं लगाऊना सो मैं हवाला हो जाई देना अंग्रेजी दियां किताबां पुझाबी दियां हिंदी दियां इस तरह हुली हुली मैं उस भीशे नू उनू पकड़दां ते मैं प्लैन करके उसनू सिरे लउना एक बड़ा एक मारग है खंडे तिखा मारग है जड़ा रिसर्चिदा है तो गुरु मराल मेरे अंग्संग है मैं सिख तरम दी वलखन ताथ एक लेख लिखिया जड़ा के इस विश शामल है मैं एक पेश कीता कि सिख तरम एक लेर वज्जों पैदा होया गुरु नानक त्वारा इनकलाबी लेर वज्जों और एक दसां गुरु मां दे राई एक खाल से देविच बदल गया यानि ए दी वलखनता है के एक कौम दे रूप जे सामने आया अते देखो जो सिख तरम दी बढ़ियाई है वो इतनी सारे वर्ड दे उते से सिख फेले होए ने क्यों क्योंके सिख तरमने समाज़ग जड़ी सरगर्म जीवन है उससे बड़ए जोड़देता है तुसी देखो बार जाओ तुसी आम सिख MP मिलनगे MLA मिलनगे क्यों क्योंके गुरुमा ने कहा कि शिख जिड़ा है उदी पगती समाज़क पगती होएगी उँ अंदर बैके पगती नहीं करेगा समाज़क दी सिवा करेगा उज़े समाज़क दी सिवा करता है ते फिर वापे अगे होंदा है क्योंकि जनों वूटां पेंदियाने बार ले देशां चे यह थे और समाज़क कर्म नहीं पेंदियाने इस करके सिख तरम जिड़ा एक वग्यानक तरम भी है यह आदरू की तरम है देखो गिरिस्ट मार्गते जोड़ दिता है पहली आदरू किता है कि सानु किसे गुरू ने नहीं किया तो उसी जंगल जाके पगती करो सानु गिरिस्ट विच रहके संसार्त और निंकार वाला सी सफर कर देया और एक सानु एक यह गया है कि संजम रखने अपने मनों वेग्गां ते पांच विकारां ते संजम रखने तांके सब यह चार तरकी कर सके सब्याचार दांत रखी करता है जे बंदा जेड़ा है उप पाश्वक जेड़ियां पर विर्तियां ने उना रोके उन्जेड़ा हर्वेले सरीर दे स्वादना जी पेया रहेगा उन्हें खोज की करनी है उन्हें सैंस दान की बढ़ना इस करके मनोवगी जड़ा जिवन है उसे संघ्वते जोर है एक औरताने सद्कार ते बड़ा जोर है इसकर कि भी सेग तर्म जेड़े आदनों के है और हाक लावगी कमाई ते जोर करना है आज काल जेड़े सेखने कई पेखी सेखने पेखी से कौन हम दें जी जिना दा पगड़ी बननी होए ते लगण सेख पर अगले दिन फोटो आ जाए के आ सरदार जी पांजी लाख दे रिश्वत चुपड़े गए दस्तार बननी हुंदी है पूरा खालसाई बना हुंदा है पर थले लिखे हुंदा है रिश्वत ये दा मतलब है के ओ जिड़ा सिख है ओ विखावे दा सिख है ओ पिखी सिख है जिस्ते बेईमानी देखे चल देने जिड़ा जेला पो गड़ा है गुरू साब ने के आसी हक लाल्दी कमाई करो ए आदनुकता है एक दलता जड़िया नीमिया जाता है नल प्यार करना गुरू नान्ड ने की किया सी नीचे अंदर नीच जात नीची हूं अत नीच नानिक तेनके संग साथ बढ़ियां से हो कह रीज़ चित्थे नीच समालियन देथे नदर तरी बख्षीश ए जड़ा नीविया नू गले लगाउने ए आदनुकता है एसे तरह परजीवी होंद प्रती किरना असी प्राय किसे आसरे नहीं रहना अपने सेल्फ डिपेंजन्ट होना है और एक बाबर्दी सामराजी नीती दा वरोध कीता गुरुनानक ने गुरुनानक कला सी उना वेलियां विच जिनने बाबर्दा वरोध कीता ते किया पाप की जजले कावलोता या जोरी मंगे दानमे लालो ए आदनुकता है सिखी दी जंग दे वरोध विच जाना और पठान जड़े हाकमे थो रहे संग उना दा भी गुरु साब ने किया के पठान जड़े ने ए अपना फर्द पूरा ने कर रहे ए फर्द पूरा कर दे उन्दे बाबरे थे अला कारी ने इस ती सगदा इस तरह गुरुनानक साब ने जड़ा प्रिस्टा चार प्रती जड़ा गुरुनानक ने प्रती कर्म कीता है जड़ा उना के हाक पराया नानका उस सूवर उस गाहे पराया हाकम सलमाले सूवर दे बाबर ए दूले गवर दे बाबर ए आदनुकता है और एक गुरु साब ने के जिने ने इस सारे रब नो मिला सक दे एना किस कोई तरम जित दुआरे अबरे तिते लियो उभार। गुरु साब ने किया जिडे तरम रहीं रभा मैनो तारना चाहना है मैनो तुआर लाएं। सारे तरम मनुख नो रब तक मिला सकते देना और ए अदनुकता है और गुरु ग्रण साफ विच सारे पक्तादी बाणी कठी कीती एक पाई चारक एकता दा मौडल है इस करके सिख तरम जड़ा अदनुक है मैं कहना है जामांगा के सारी किताब विच सिख तरम नो अदनुक एक लेख है खालसा कालपुर की फोज एक लेख है खालसे दी आज दे योग विच की पर संगता है देखो इन एदे लेखा नहीं बनगी देखो एक लेख है अंग्रेज आगे ठारा सो पंजाज और ठारा सो पंजाज और ठारा सो पंजाज तो उननी सो पच्ची तक शे लेर चलियां पंजाब जो नंकारी लेर, नामतारी लेर, सिंग सबा लेर, अकाली लेर, बबरकाली लेर, एक गदर लेर, एक पंजतर साल चे छे लेरां चलाके अंग्रेजां दा वरूद कीता गया, इस तरह एक लेख हो रहा है, ओए सतारां सो आठ विच गुरु गोबिल सिंग च यहां तो, सतारां सो आठ तो, सतारां सो पैंट तक, सत्वन्जा साल दा सिख संगरिश, जिदेज के बंदा बादर दा रोल, छोटा का लू का रहा, वड़ा का लू का रहा, इस सारे जिड़े समा है, सारे मुगला दा, विनाश, और सिख मिसना सतारां सो पैंट चे बन गई और 1799 जुमारा अजी सिंग ने कुछ मिस्रा नाल मला के खाल सा राइदा चंडा कर दिया इस तरह इने लेखा दी बनगी देखो एक लेख है गुर्बानी विच वाता वरंदियां समस्या मां वाता वरंद परदूशत के में हुंदा है पहले मनुख परदूशत हुंदा है पह अजो मोढ शोडा कि भॉदे है उन्हें मारता मुदे। पर रहिए लगे है जंगल कटन लाग जनदा है जंगल कटना है अपने बनगा बतावरंद परदूश हम देखो ते जे बजट जिन्ने ने उन्हें सड़क मुनानी होई ते सड़क दे ऑधा को है उन्हें सार्क मुद पहले देल में जुटोए फिर सठकांते टोए ए जड़ा सिस्टम है ए सारा वाता वरंदे विच एक लेख जड़ा हो मैं दिता है एस तरह मैं चैना चामांगा के एक कवता दा पीस जड़ा है तोड़े कवता दी बनगी दसी जवांगा के गुरु गोबिल सिंग जी ने एक बारी जफर नमा लिखिया फते दी चिठी औरंग देव नू पाई ते कदों पाई तुसी जान देओ जदो ओना को अनान पुर्दा इलाका सारा राज खुश चुका सी बच्चे वारे जा चुके सन खालसा पंजड़े पांच प्यारे वारे जा चुके सन उन्हा ने जफर नमें जमा बली गाल सोनी आखी औरंगे ना उसकी तियां गला बे बाकी उतनी उकी पुली जाब दी मौट दी चाकी ओ आखर पंड़ा पजणा ए बंदा खाकी ओ की होया पुत मार ले तू ना चलाकी पर जीन दा बबर शेर है भी दुनिया बाकी चंगारे चार ब जाके बल बाकी इस पुबल भी चोप अठकनी अंगमार बाकी ओ जरा जरा पंजाग दा हुन हो गई आखकी ए सब कुनिया खासला ए सब कुनिया खाल सा बदले लो बाकी ओ तेरी हेंद होकुमत हो नहीं सब ढाकी ढाकी नमी नरौही हो गई क्योंके लोग दिलां बिक्तु वगा लाईया और मुर्दा रूहा टूम के तुमाँ जगाईया नाडा सुतिया ठंडिया तुम चाग गुरमाईया और कौम सजाई आख दे जिनुन संस सपाईया और फकीरां ताई बक्षिया उन्हें पात चाईया ते चाड़ पैसें को पचांग दिये और कर लमिया ताईया प जगाईया नू नथा पाईया अटकाईया नदिया ओना अटकाईया तो किसे नलवे जा बलोचिया नू पाईया ते काबल रोन पठाणिया का रुचिया पाईया ते काबल रोन पठाणिया का रुचिया पाईया चुले फिर पुझाब बेच टेसरी चंडे कंडे सिंगा ग तिखा चंडे और जो दुम्बे खाखा बन गए सरकारी संडे ओवी सोदे ताडवी लुचे ते लड़े वांग कफुना उड़ गए डाकू मशंडे कई फरंगे कई फरंगी फास करे मस करे फड़ फड़ के फंडे पार्गदारी कर गए डोगरे ते पंडे ते वासु वासने जाने किसो चणे इह तरह दियूं बढ़ लिखियां कफ़ामां थे एवाँ और एक कबता दी एमांन विरसिवर किताब है एक सर्य यह कबता दी एक कबता दी किताब मेरी अबसे तक हा रही है ओँ ए शब्द स्दा बसंत है शब्द नाल बसंत है ग्यान दे नाल बहारा ने यह ग्यान नहीं था पच्चडाने, मेरा एक सूल मैं एक खोज कीती है पिछले सालना चाहिए, वो एक खोज है, कि सानु खाथियान उचाहिद है, कि जड़े ताडने, वो ताडता है लग रहने ने, पर सेर गुरु दा उते ला दियो, एना तड़ांते, सेर गुरु दा ला दियो, ते कोई समस्य नहीं रहनी, क्योंकि सेर साड़े आपो अपने ने, सेराज खुदगर्दी है, सेराज बेमानी है, सेराज लाज ने, ते जे गुरु वर्गा सेर हो जाए, कोई समस्या नहीं, इस करके लाइए तड़ा हो ते, सीस गुरु वर्गा, तांक और कुल खि जड़ियां वेचे, ते सदा सदा दे, सदा बसंत हो जाए, इस करके, इस तरह मैं एक कबतारा सफर भी नामनाल चादारंद है, और जड़ी रिसर्च है, मैं तो नो, पिछले अपरेयल तो, मैं अड़ तक, दस किताबां दे मुख बंद लेख चुकां, शारे मैं नो कहने ज मुख बंद लेख दियो, मैं कहने चलो लेख दा, एक मुख बंद मैं लिखिया, वी पन्ने दा मुख बंद लिखिया, उक केंड लगे, कमाल हो गई, और जिनने मेरे को लिख वाया, डाक्टर बलदेव सिंग बदन, उनने दी किताब अजे छपनी है, दुनिया विच, ओद के वासु जी, मेरा शाकदूर हो गया, भे अजेवी पड़न लिखन वाले बंदे समाच चाहे ने, टाइसो किताबां दा राइटर है, डाक्टर बलदेव सिंग बदन, और पांच सो किताबां उनने संपादित कीतिया ने, साड़े साथ सो किताबां दा, ओदा एक नंबर द तो ऐसले कौम देव चोदा कम कर रहे है, मेरा सबंद जड़े, यह वजे वरकरानाल है, जड़े के सिर तरदी बादी लगा रहे हैं, मैं कहना हूना, के जड़े फोजी है, ओदा हांत समाँ बाडर ते उनने, ते राइटर नदा हांत समाँ जड़े हांत्वे चोदे पहन उ जड़े हैं, क्यों के दिवजी हैंत्वान ड़े, कि नहीं मौत ने, जड़े एक पल भी देना, तब एक पल भी अपना है, क्यों मौत करना? जयरो मौत हैं तुस्छी कहो घड़े मौते ठहर जाओना को यह ठ्ञारी नहीं ठैर, एक पल नहीं देगी मौत, ति फिर आपके न कि नेपल वदू गुदार शड़ देया तो बाबा बल्वंत ने लिखिया अमल ही अमल है हकीकत से चाही अमल ही तो पैदा है सारी खुदाई हवा ती तोरे जहाद आत्मी दा ए मंबा है नूरी महा रोशनी दा हवा कोई खाली न जाय करम तो अब आज आ रही है किसे दी हवा जो नहीं मौत नहीं जाड़ एक पल भी देना तो एक पल भी अपना हक्यों मौत करना तो पाई भी सिंग दी जो सी सिखिया लही है ओ यह है कि सीने खेच जिना ने खा दी ओ कर राम नहीं बैंदे नियों वाले नेड़ा की नींदर ओ जिना खाज पेयार ओवे नींद खत्म जान दी नियों वाले नेना की नेंदर ओ दिने दात पे बेंदे एकको लगन लगी लई जान दी है टोर अनन तुना दी ते वसनों उरे मकाम न कोई सो चाल पे नित रहन दे वसनों उरे मकाम न कोई सो चाल पे नित रहन दे तो जाद तक मंजल मेल नहीं जान दी साथ तक कोई पड़ा नहीं करना देखो प्रफेसर एक सजार सुर्जन से फुर्यादी कभी हो है ने दिली दे ओ केंदे के सबर नू मुकदर जाने आए असी सबर नू अपने मुकदर जाने आए ओ केंदे ने बदन मिटी मिटी दी होंद रबी है चिंगारी स्वाच दबी स्वाहां दा पिता शोला गुरू है चिनंग ही जिन्दगी दी आबुरू है जड़ी चिनंग है जड़ी जागर्ती है और साथ जान है मैं इन एक शब्द का के तो अनू मैं अपना जड़ा प्रवच्चन बंद करदा असर विच गले है कि जो प्रमात्मा ने किंड का देता है जिन्दगी दा उस किंड के जैसी नूर पर के जमांगे हैं दे ऐसी मिटी यां पर इस मिटी नूं मिटी हों तो पहले इस नूर पढ़ना बड़ा जरूरी ह है ने एक शड़ परमान करना वाहिगुण जी का खाल्सा वाहिगुण जी फटेश हैं हमारे बीच में मेगरा सिंग जी बाद साप मानूता चैनल से आ चुके हैं वो भी आपको आज के इस खास मौके पर आपको बदाई देना चाह रहे हैं मेगरा सिंग जी वाहिगुण ज जी बाद मेरे को बहुत जान कर यही मिली जो जान मेरे दिवाग में नहीं थी बदल बलब इतना एक हारत लूक उन्होंने शुआ है तो कहीं सारी बाते शी थी इसमें जो दिमाग को खूल कर दी इंसान को दे मलब मैं इतना इतने बड़े लेखक जो है वह वाहिस वाहिज जो हएं प्रोग्रम होता है अमरिका के साफ से तुरु से नहीं कविता लिख लाते हैं मैंने जिसमें चैक करा दो लडगी है दो मेरे को अशे इंसान मिले है लाइब में कि जिनके धिमाग कि इस चीज़ को पकड़ने के वादमत को जब तक उसको हल नी कर देता है तब तक पिशे नहीं होड़ता है कि नेपाल की लड़की विलिए उसने भी ऐसा है उसको मैंने एक टॉपिक दिया था इस लिखने का तो उसके अंदर नुख लेख है जो ग्रेट दायमंड का खिताब दिया है और गुरू साइब ने बक्साण अलग है और जो गुरू न वक्सीष करका घ्रिको दिया है इनके जो काम की वज़े से इनसान को पहचान में तो इनका तारीफ है और शिक्कोमनेंके काम को पहचान लियागी यह लेवल वठे हैं लेकिन बहुत सब्सक्राइब पहचान निकल जाता है तो इसको यह तारीफ मनकटे रबाकि इनका वाइस सो मानुता ने उनिव द्रफ से का बहुत-बहुत धन्यवाद और इनको बहुत-बहुत बढ़ाई और भी किताब इनके साथ है आज गुरु साथ बिर्वारेंगे थेंकिए सब अज़ाई और जो अपने सारे लेखों का जो हवाला दे के हमारा को आज संदेश दिया हम इनके शुक्र गुजार हैं वासू जी जिस समय पढ़ाई का रहे थे में पुझाबी उस समय दास्वी कालेज में थे वहां पर प्रफैसर बलजीज सिंग गरेवाल जो अपने आपको बलजीज से सजाद लिखते थे उनकी एक लाइन थी सिखी सची सुची मन नीवा मत उची सिखी सची सुची मन नीवा मत उची आज उनकी ये शबद हैं साक्षात मेरे सामने हैं वासू जी के अंदर नमरता भी है ग्यान का परकाश भी है ये लाउट लाइट हाउस की तरह चमकते और दमकते रहें और इनके बज़र्गों ने जो आज पंजाब में गुजरात है पाकिस्तान में वहां से ये इनकी जात्रा शुरू होई लुदिहाना में पहुंचे देश वदेश में इन्होंने प्रकाश फैलाया और आज जगदीश कुरे जी की वज़ा से आज हम लो रीड़ा वगएरा में जो आंदी और तुफान आये हैं वो सुक शांती से निपट जाएं क्योंके धरती होर परे होर और ये धरती धरम शाला है हम दूर बैठे और कुछ नहीं कर सकते अरदास करते हैं और जस्पाल सिंग जी जिनको हम बड़े लाड़ और प्यार से प बोल रहे हूं इस दर्ती से नहीं दूसरे प्लाइनट से यह अपने हाजरी लगवा रहे हैं वाइगुर जी का कल्सा वाइगुर जी की कि पते हैं जस्पीर भाडिया साब लॉरीडिया से बड़े ही उचे वचार सुने हैं सब से और एक बात और मैं पुछों वासु साहब से मैं हिंदी बात कर रहा हूं ताकि आप समझे लें कि बागी साथ ब्लाइक बोलने वाले हैं तो वस्पी साहब आप पाकिस्तान से ऐसे पाकिस्तान तो तो टल्रक है दॉटा लग साहब वस्पी साब ड़क्र वासु आझी इस गुजरात जिसे सुनी मालो है नै क्या बात है था जो चेलें वादी दश पंदरा किलो मेटर सी जिते आफरी जांगर से खादें ग्रेजान ली होई है चेलें वाई ओर यास ओके ओके वाजी वाजीवा इस बारे चलो फेर गल करनागे क्यों मेरा जनुत भी पाकिस्तान दाई मेरा जर्म स्यार कोड़ता है नक्साथ ते चलो बैए वो इस बारे जादा नकरा लेकर जो आप जी ने इचे विशार रसे ने सार्या ने और मैंनो इस गाल जी बड़ी खुशी है के सिलानी साब दे तो अना कि अब प्रणास बंदे और जिस्वात सिंग जी नाल भी ते बहु कोड़ी हिसे जी विश्वास ही ने किया है ना के दूजे वढ़िश्ट नाल इंगा जांगा नहीं कर सकते ने कर सकते नहीं कर आपार लिए विच्छ ते रख साव भासुषाब जी ताफ दुमान देन है साहत दे संसानु लोग ने वर्ड लुटरेटरचर आप लोग छोग नेड़िग उस अफिर्टरचर आप लुटरिप्टरचर आप जोग अग्जीर ने जिए वाट वर्ट अवट प्रेटरचर आप ताकि आप जिनो बहुत शाह मिले और दूसरे अनमुत शाह देन दे रहो और वाई की वह तो नमी वर बक्षे वह एकाल सा वाई पर यह बहुत सुक्रिया जस्बिर बाडिया साथ जैस्पाल सिंग जी जी बहुत अच्छा जी बाडिया जी नाली जी को और ले आ रही है ते मै सलाणी साहिभी को जा गोर्मेंट कार्य जाने पड़ते थी जैसों अस वकर सलाणी साहिव만ी यह मेरे तो सीनर सी जी इने तो नहीं सी कि üzere और बेड़ सेज थे खान्कि शाहूर के नहीं दे कि इना राव-ठी निए और दे स्टेज जी और रहे साहिए लिए ज़वशनी पर दी कला ते फिर उहला रहे है फिर वासा जो माला ओई ना ते बक्षिश है ते जिते तक पाटिया जी ने बिलकुल ठीक है यसी ए नहीं कहा से बिलकुल क्योंकि इना ते सोच मैं सिर्फ रेफर्श देता सी जी नहीं सद्धी दे वीवी सद्धी देविछ शेले कीड से मैं कैई उसे लेजे बिलकुल ओते देखो उना दी इनी सची सुची सोच नहीं सी जो वासु जी दी है जो स्मर्पत विल्कुल गुर्मत देनाल, गुर्बानी देनाल, लोथ पोथ, ते मैं तिसरे के अनदार तुझी बिल्कुल ठीक है, कि इनादी अपनी एक सोच मंडल सी, इस तुलावाब वन्हों भासु जी ने कि जिरा नहुआ एड कीती नहां, वो बड़ी कुमाल दीकल है, कि जिरी के असलानी जीन, उन्हें टच किया है, कि फ्लोरीडा दे विचे पुचाल आया है, दिखो नहां, मतलब मैं जो कहने हैं, बोदीकता भी है, इन्हें किना कुमाल दीकल की थी, घ्यान दीकल कर देना ने किया, कि पुलूशन तर ती बाद विचानदा है, पहला आदमी दा माइंड पलूट होंदा है, लेटी से बन जेदो, जो वर्ल्ड क्लाइमिट कॉंसल भी एक है कह रहे है, कि आदमी दी ग्रीड सिर्फ वेल्स तक नहीं जासी है, जी आदमी दी ग्रीड इत्थे तक ही नहीं चाहिए, कि एको सिस्टम नो डिस्टरब ना करे, वासु जी जो सोच नो और अगे लहके जाओ, तुसी बिल्कुल ठीक है, कि सब तो पहला जो आदमी दा माइंड प्लूटेड होंदा है, नाहीं तरती ते प्लूशन आ रही है, काड़ी इस सोच नो परणाम ते इस सोच नो दुनिया चो और अगे लह जाओ, ते वाई गुरू जी तो की रूप में विराजमान इंडरीचित वासू साब का, आज की साम उनी के नाम, आज की इस परिचर्चा में भाग लिए, मन्मोहन सिंग सेलानी साब का, बहुत सुक्रिया, जस्पीर बाटिया साब का, लो धियाना से, जिस पाल सिंग जी क्या, और इस चैनल के मेगरा सिंग जो संबादक हैं उनका भी, और लंबी उमर की कामना करते हुए, जा डाक्टर एंडरीचित वासू साब का, उजिन वहिस की कामना करते हैं, और वाई गुरिजी का खालचा, वाई गुरिजी के पतार, लास्टर जी एक बार जूब कहना जी, कुरिजी साब, इना दी बेटी न29 वी लाओ, ताह के इना दा विरसाा सुमान जाए, अगुंतु, जी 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 के थेंक विजिए, जाथ जाए, जाएजी, धटू झाल झाल